चलिए नाज़रीन, आज हम आपको KARAHI CHICKEN बनाने की रेसिपी देते हैं और इसके लिए हमने एक मीडियम onion लिया है, एक garlic, थोड़ी सी ginger जितनी की तस्वीर में दिखाई दे रही है, धनिया, हरी मिर्चें, आधी chicken है जो कि एक बहुत बड़े साइज़ की chicken थी, दो क्रश्ड can tomatoes लिए हैं। बेहतर है कि आप छः मीडियम साइज़ फ्रेश tomatoes ले लें। स्पाइसेस में हमने one teaspoon salt, one teaspoon coriander powder, half teaspoon turmeric, one teaspoon cumin seed, one teaspoon crushed coriander और वन टीस्पून crushed chilies का लिया है। साथ ही हमने ginger और garlic को छोटी छोटी क्यूब्स में काट लिया है और ज़रूरी नहीं कि आप पूरा ही लहसुन डालें, जैसे कि हमने आज तकरीबन तीन बटा चार लहसुन डाला है। अपनी chicken के हिसाब से आप देख लें। वॉक में हमने खूब खुला तेल डालकर उसमें chicken डाल दी है और सॉल्ट शामिल कर दिया है। थोड़ी देर तक वो chicken लाल होने लगेगी, ज़्यादा देर नहीं लगेगी। इसके बाद आप इसमें अपनी स्पाइसेस डाल दें, can tomatoes डाल दें और टोमेटो डालने में यह है कि आप देख लें कि अगर आपको कम लगे तो और डाल दें। लहसुन अदरक जो हमने काट कर रखा हुआ था हम छोटी छोटी क्यूब्स में, वो हमने डाल दिया है। टमाटर हमें कम लगे इसलिए हमने आधा can और इसमें tomatoes का डाल दिया है। इसके बाद आप इसे पकने के लिए ढक दें। कुछ देर के बाद आप इसे खोल कर देखेंगे कि ऑयल जो है वो अलग हुआ होगा और tomatoes और chicken थोड़े कुक हो गए होंगे। आप इसमें coriander काट के डाल लें और ख़ूब सारी हरी मिर्चें भी शामिल कर दें और थोड़ा सा हिलाकर आप इसमें देख लें कि आपकी chicken अच्छी तरह से पक गई है। तो जब बिल्कुल तकरीबन तैयार हो जाए तो आप इसमें बारीक बारीक स्लाइस किए हुए हम अनियंस डाल दें, वो भी आपकी पसंद पर है। हमने तो एक मीडियम साइज़ onion इसमें शामिल किया है। और ये देखिए आपकी chicken बिल्कुल तैयार है और ये बहुत जल्दी बनने वाली डिश है जिसको कि सब कुछ आप पहले से काट कर तैयार करके रखें तो फ़ौरन ही तैयार हो जाएगी। उम्मीद है कि आपकी KARAHI CHICKEN बहुत अच्छी बनेगी। अल्लाह हाफिज़।